हेलो प्रेंज इस मॉनिका अगरवाल फ्रॉम डिवाइन सिंटर पार्ट वार स्पिरिचौलिटी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और इस वीडियो को शेयर करिए अगर आपको अच्छी लग रही है तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे शराद जो की शुरू हो रहे हैं कल से, शराद पहले होते क्या है क्योंकि बहुत सारे लोगों को शरादों को लेकी काफ़ी marsid तो इसमें यह होता क्या है और तो लोगों ने बहुत डराने के लिए बनाये हैं कुछ चीज ऐसी है जो उसमें कही ना कही साइंटिफिक फैक्स रहते हैं और कुछ ना कुछ हमारे पुराने इस्टोलोजिकल यह डिवाइन फैक्स हैं जो असर करते हैं तो क्या चीज हमें माननी चाहिए क्या चीज नहीं माननी चाहिए सबसे पहले जो श्राद होते हैं उसको पित्रबक्ष भी बोलते हैं पंदरा दिन का लूनर डेकर पीरिड होता है जहां पे जो हिंदूस होते हैं जितने भी हिंदूस हैं वो होमेज प्रेया करते हैं जो हमारे एंसेस्टर्स हैं जो हमारे डिपार्टेड वन्स हैं जिनकी उनकी सूल की शान्थी के लिए हम यह करते हैं साउथ इंडियन अमवस्ततन के अकॉर्डिंगली यह लूनर मन्त में भद्रा प्रदा को शुरू होता है फुल्मोन वाले दिन और डे आफ्टर फुल्मोन दे या तो फुल्मोन के अगले दिन या फुल्मोन वाले दिन भद्र बदर जो भी कैल्कुलेशन्स होते हैं साउथ इंडियन के अकॉर्डिंगली पुर्नी मन्त कलेंडर जो कि लूनर मन्त में जब अश्विन बिगनिक होती है तब वो शुरू होता है लास्ट डे जो पित्रबक्ष होता है उसको सर्वा पित्री अभावस्त्या या महाल्या अभावस्त्या कहते हैं पहला श्राज जो कि ते मेरा तरिक से मान रहे हैं कई लोग इसको कल से मान रहे हैं स्वारी कुछ क्यैल्कुलेशन सभाण हमेशा हमेशन ऐसकल हिंदू कलेंडर में गडबर हो रहे है क estratég पहला शराद पर्निमन शराद दूसरा प्रतिवर्दा शोर थैसा सद्वाद चौत क्टिट्रिए फिर है महा भारेनी शिराद उसके बाद पंचमी शिराद odorầokay उसके बाह्चमी शिराद भूंषी दश्टमी शिराद दुन नव्हें शिलांग रहे हैंगा इकादशी शिराद ऑ चौतधि कि यह जो इस चुरू हो रहा हैं कल से आपके शराद चुरू हो रहे हैं और फंदारा दिन तक रहेंगे शरादों के दिनों में हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए जब हम अपने डेपार्टेड वन्स को याद कर रहे हैं उनको हम शर्दानजली दे रहे हैं definitely हम इन दिन мыं कोई अउस्पिसियस काम नहीं करते हैं क्योंकि हम उनकोष ही देने हैं तो एक दशक्राफ हम उनकोष देग दें और दूसी धर हम ढोल चला करे कोई तुक्रणी दूर्झा धोले जो अपया करें स्मॻराद कोई शौड़्स नहीं होती है कोई पीजनेस्स भी हम शराद इन दिनों में कर रहे हैं हम पंडिक ची को या जिनको भी कपड़े दान करते हैं तो जब हम जो चीज दान कर रहे हैं उसको हम नया आपने लिए नहीं नहीं खरीते हैं हाँ कई बर ऐसा होता है कि आज को अनल नाइन शॉपिंग चल रही है मैं प्यक्तिकल बात क को थोड़ा सा अवाइड करते हैं गोल्ड को अवाइड करते हैं कुछ लोग गोल्ड को नहीं मानते हैं सिर्फ कपड़ों को मानते हैं लेकिन आप कॉस्मेटिक्स करीच सकते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है खाने की चीज़ खरीच सकते हैं ऐसा नहीं कि बजार पुलम भी नहीं है आप शराद के बादी बुकिंग रहा सबते हैं लेकिन जो spiritual आइटम से होते हैं से कि healing candles हो गई, bracelets हो गई, crystals हो गई, यह समाप ले सतने कि इसमें कोई परहिज नहीं है मेली कपडों का सबस्यादा परहिज रहता है और शुब काम करने का सबस्यादा परहिज रहता है यानि कि शुब काम से रिलेटिज उसकी आत्मा की शान्तिए के लिए गरीबा को खाना खिला सकते हैं एक पत्रेभ को चल देना जिल लोगों को पितरदोष की सम shines से मैं आज हमиля gram पंप करें उसके लिए क्या प्यफिंटे क्या व नोग करने की जरूते हैं शरादों के दुनों में नियमित रूप से पित्र को जल दीजिए उनका शराद प्रॉपरली करिए उनको एक बोजे की तरह ना करें और कुछ नियमों को आप मालने तो वही आपका पित्र दोश हर लेता है क्योंकि यह सबसे अच्छा टाइम है पित्रों को जल देंगे अगर और उनके नाम पे डोनेशन करेंगे तो आपका पित्र दोश भी दूर हो जाएगा तो मैं तो भई इनी चीजों को मानती हूँ मैं बहुत ज्यादा अंधविश्वास में नहीं मानती हूँ क्योंकि आजकल के टाइम में यह सब चीजे मैनेज भी नहीं हो पाती फिर बहम र जगा लिए मानलीज अपने बिजनस प्लेस लिए वहां पर मूरत करना है तो वह अवाइड करते हैं नया मकान लिया है वह हम श्रादों में अवाइड करते हैं कोई बड़ी चीज लिए वह हम अवाइड करते हैं शादी, एंगेजमेंट, रिष्टा पका करना यह सब हम या श्रादों के दिनों में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, हाँ एक चीज और है जो लोग non-vegetarians है मैं उन लोगो को request कर सकते हैं कि फोर्स तो कोई नहीं कर सकता है, मानना ना मानना आपकी बात है, नॉन्वेज भी आप इन दिनों में अगर ना खाएं तो सब जो लोग non-vegetarian है, उनको शारी चीज हर्ट कर जाती है, वो लोग उसके scientific, medical, बहुत सारे pros and cons है, बहुत सारे, अगर आप अर्गूमेंट करने जाएंगे तो बहुत सारे तरक भी तरक निकलाएंगे, लेकिन फैक्त यह है कि non-veg negative है, तो negative है, वो आपकी body में negative vibrations generate कर रहा है, ना यकीन हो तो non-veg की प्लेट हाथ में लेकर शुर्प खड़े हो जाएंगे और दूर से aura checking rod से आप चेक कर लिजे, आपका aura कितना negative जाता है, और बाकि मानना ना मानना तो हमारे अपने करम होते हैं, तो मुझे बताना मैं बूलेगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, औ हमारे इस वीडियो के शेयर करना मैं बूले है, थैंक यू